नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त राजन SANODIYA। देखिए दोस्तों, हम मध्य प्रदेश वनरक्षक परीक्षा 2023 की तैयारी कर रहे हैं और सुबह दोस्तों हमने generalenglish का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़े थे जिसका नाम है दोस्तों one word substitution. मतलब दोस्तों हिंदी में कहें तो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, लेकिन हम काहे में पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं अंग्रेजी में, ठीक है। ये दोस्तों ये वीडियो जो है ये one word substitution का दूसरा पार्ट है, ठीक है। यदि आपने दोस्तों पहला पार्ट नहीं देखे हैं तो उसको देख लो। उसमें दोस्तों मैंने सुबह आपको 25 प्रश्न सॉल्व करवाए थे या 25 वन वर्ड बताए थे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम और देखते हैं नए वन वर्ड जिनके एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एक है, a place for luggage at railway station. A place for luggage at railway station. देखिए दोस्तों, अगर आप ट्रेन में कभी सफ़र कर रहे होंगे, ठीक है, तो आपको पता होगा लगेज क्या होता है। लगेज मतलब दोस्तों कोई भी सामान होता है, ठीक है। तो a place for luggage at railway station, railway station में दोस्तों जो लगेज होता है, जो सामान होता है, उसको रखने के लिए एक स्थान होता है दोस्तों, उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं दोस्तों क्लोक रूम कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लोक रूम कहते हैं। अगर हिंदी में कहा जाए दोस्तों तो याद रखना लपादा कमरा कहा जाता है। कौन सा कमरा कहा जाता है? लपादा कमरा कहा जाता है। लेकिन याद रखना दोस्तों, आपको अंग्रेजी में याद रखना है, उसे कहते हैं क्लोक रूम। और क्लोक की स्पेलिंग देख लीजिए दोस्तों, ये वाला क्लोक, ठीक है, ये वाला क्लोक घड़ी वाला क्लोक नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्लोक रूम कहते हैं। ये चीज़ आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। चलिए, the animals of a certain region. देखिए दोस्तों कुछ हो, क्या होता है, एक निश्चित क्षेत्र में जो जानवर पाए जाते हैं, क्या कह रहा है, the animals of a certain region, मतलब निश्चित क्षेत्र में दोस्तों जो जानवर पाए जाते हैं उसे क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है दोस्तों फोना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फोना कहा जाता है, ठीक है। और मैंने दोस्तों पहले वनस्पति का बताया था, तो उसको क्या कहा जाता है, फ्लोरा कहा जाता है, ठीक। किसी विशेष क्षेत्र की वनस्पति को हम फ्लोरा कहते हैं और किसी विशेष क्षेत्र के जो जानवर होते हैं दोस्तों उसको फोना कहते हैं, ठीक है। अगर हिंदी में इसको कहा जाए दोस्तों तो पशु वर्ग कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? पशु वर्ग कह सकते हैं। लेकिन आपको क्या करना दोस्तों, ये one word substitution ना एक बार आप वीडियो देख लो, आप जीवन भर नहीं भूलोगे, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। एग्जाम में आएगा तो आप कर लोगे, ठीक है। An animal that can live on both and both land and in water, ठीक है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन कह रहा है एन एनिमल मतलब एक जानवर दोस्तों जो कि लिव मतलब क्या होता है, रहना, ठीक है, on both land and in water, ठीक है। मतलब दोस्तों स्थल मतलब लैंड मतलब वो तो जमीन होता है, ठीक है, तो स्थल और पानी मतलब जल दोनों में रह सकता है। तो ऐसे जानवर को क्या कहते हैं, तो ऐसे जानवर को कहते हैं दोस्तों उभयचर कहते हैं। क्या कहते हैं? उभयचर कहते हैं। और जो स्थल में रहते हैं उनको स्थलचर, जो जल में रहते हैं उनको जलचर, ठीक। तो याद रखना दोस्तों, जो दोनों में रह सकते हैं मतलब स्थल और जल दोनों में रह सकते हैं, उन्हें कहते हैं उभयचर हिंदी में। लेकिन अंग्रेजी में आपको याद रखना दोस्तों, उन्हें कहते हैं एम्फीबियन। क्या कहते हैं? एम्फीबियन। ये आपको याद रखना है। क्या कहते हैं? एम्फीबियन दोस्तों एक ऐसा एनिमल जो क्या हो सकता है, लैंड और वाटर दोनों में रह सकता है, स्थल और जल दोनों में रह सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, One who believes in a single god, क्या कह रहा है? देखिए हिंदी में आप इसका पहले अर्थ निकालिए। One who believes in a single god, जो एक ही ईश्वर को मानता हो। क्या? जो एक ही ईश्वर को मानता हो दोस्तों, उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है हिंदी में एकेश्वरवादी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एकेश्वरवादी हिंदी में कहा जाता है। और अंग्रेजी में कहा जाता है मोनोथीस्ट। क्या कहा जाता है अंग्रेजी में? मोनोथीस्ट कहा जाता है। स्पेलिंग सहित याद रखना, ठीक है। Monotheist, M O N O T H E I S T, ठीक। मोनोथीस्ट मतलब एकेश्वरवादी कहा जाता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। An animal which has four feet, ठीक है। बचपन से आप काऊ का निबंध पढ़ते आ रहे हैं दोस्तों, the cow is a pet animal, ठीक है। क्या कहते हैं? पेट एनिमल, जिसके चार पैर होते हैं। और अगर हिंदी की बात करें दोस्तों तो बोलते हैं कि गाय एक चौपाया पालतू पशु जानवर होता है। क्या होता है? जिसके चार पैर होते हैं उसको क्या कहते हैं? चौपाया कहते हैं हिंदी में, ठीक है। और अंग्रेजी में आपसे पूछ रहा है तो याद रखना चौपाया को अंग्रेजी में कहते हैं, क्या कहते हैं? ये लिखा है भाई, देख लो आप, है ना, क्वाड्रप्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? क्वाड्रप्ड कहते हैं। क्वार्टर जो होता है ना वन फोर्थ होता है, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप याद रख लेना, क्वाड्रप्ड कहते हैं, क्वाड्रुप्ड कहते हैं। आप जो प्रोनाउंसिएशन करना है कर लेना, ठीक। आपको तो मैंने बता दिया, ये लिखा है भाई, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं? चौपाया कहते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई। One who takes up arm against government, क्या कहते हैं दोस्तों? इसका हिंदी में अर्थ क्या हो जाएगा? देखिए, one who takes up arms against government, arms मतलब क्या होता है दोस्तों? हथियार होता है। गवर्नमेंट क्या होता है? सरकार होता है। अगेंस्ट मतलब क्या होता है? विरुद्ध होता है। ये सारी चीज़ आपको पता होना। जो सरकार के खिलाफ हथियार उठाता है, इसका मतलब होता है दोस्तों जो सरकार के खिलाफ हथियार उठाता है उसे क्या कहा जाता है? उसे हिंदी में याद रखना बागी कहते हैं। बागी कहते हैं ना हम लोग, तो अंग्रेजी में उसको बागी को क्या कहते हैं? रिवेल कहते हैं। क्या कहते हैं? R E B E L, rebel कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक्सट्रीम और इरेशनल फियर ऑफ वाटर, कहने का मतलब दोस्तों पानी का जो हो सकता है तो अत्यधिक भी बात होता है या तर्कहीन जो डर होता है। क्या होता है? पानी का दोस्तों अत्यधिक डर, ठीक। पानी का जो, पानी से जो डर लगता है दोस्तों, जो तर्कहीन होता है, उसका मतलब क्या कहना चाहता है, उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं दोस्तों हाइड्रोफोबिया। आपने पढ़ा होगा ना हाइड्रोमीटर, ठीक है, हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर ये सब पढ़े होंगे, तो याद रखना हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया मतलब दोस्तों जल से डर लगना को क्या कहते हैं? हाइड्रोफोबिया कहते हैं। पानी से डर लगने को हाइड्रोफोबिया कहते हैं। हिंदी में क्या कह सकते हैं इसको? इसको हिंदी में कह सकते हैं दोस्तों जलांतक। क्या कहते हैं? जलांतक, जल अन, जलांतक, ठीक है, जल से आतंक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, an idea और belief that is not true. Hindi में इसका मतलब क्या होगा दोस्तों, आप बताइए। देखिए दोस्तों, एक विचार या विश्वास जो सत्य नहीं है। एन आइडिया मतलब क्या हो सकता है या बिलीव क्या हो सकता है? एक विचार या विश्वास दैट इज नॉट ट्रू, जो सत्य नहीं है, उसे क्या कहते हैं? सब मोह माया कहते हैं। हम क्या कहते हैं? मोह माया कहते हैं या भ्रम कहते हैं। तो भ्रम को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? इल्यूशन कहते हैं। क्या कहते हैं? इल्यूशन कहते हैं, ठीक है। भ्रम या मोह माया आपके याद रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई, a speech made without preparation, ठीक, एक ऐसा भाषण दोस्तों जो बिना किसी तैयारी के बिना किसी तैयारी के बनाया गया है उसको क्या कहते हैं अंग्रेजी में? तो याद रखना दोस्तों उसको अंग्रेजी में कहा जाता है एक्सटेम्पोर। क्या कहा जाता है? एक्सटेम्पोर कहा जाता है, ठीक है। हम कह सकते हैं दोस्तों कि अचिंतित, बिना चिंता के जो बनाया गया, अचिंतित, ठीक है, अचिंतित, बिना चिंता के जो भाषण तैयार किया गया, एक्सटेम्पोर, क्या कह सकते हैं? एक्सटेम्पोर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है a book containing information on all branches of knowledge. एक ऐसी किताब दोस्तों जो सभी शाखाओं की जानकारी रखती है। आपने इंक्लोसाइक्लोपीडिया पढ़ा होगा और इंक्लोसाइक्लोपीडिया को हिंदी में कहते हैं दोस्तों विश्वकोश। क्या कहते हैं? विश्वकोश कहते हैं, ठीक है, याद रखना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं one who compiles a dictionary, मतलब दोस्तों एक ऐसा व्यक्ति जो शब्दकोश बनाता है, डिक्शनरी बनाता है, उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं दोस्तों लेक्सिकोग्राफर कहते हैं। क्या कहते हैं? लेक्सिकोग्राफर कहते हैं। अगर हिंदी की बात करें दोस्तों तो कोशकार कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? कोशकार कह सकते हैं। नेक्स्ट है ए होम फॉर डॉग्स, मतलब दोस्तों एक घर जो कुत्ता के लिए है या कुत्ता का घर को क्या कहते हैं? तो याद रखना केनल कहते हैं। क्या कहते हैं? केनल कहते हैं। नहर वाली केनल नहीं भाई, है ना। ये केनल जो है दोस्तों K E double N E L है केनल, और इसका मतलब होता है कुत्ता घर। क्या होता है इसका घर? कुत्ता घर, ठीक, डॉग हाउस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the art of beautiful hand writing, मतलब दोस्तों सुंदर लिखने की कला को क्या कहते हैं? तो हिंदी में कह सकते हैं हम सुलेख। क्या कह सकते हैं? सुलेख। और अंग्रेजी में क्या कहते हैं? कैलीग्राफी कहते हैं। याद रखना कैलीग्राफी मतलब क्या होता है? सुलेख, बहुत अच्छी राइटिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है a factory for manufacture beer, एक ऐसी फैक्ट्री दोस्तों जहां बियर बनाई जाती है उसको क्या कहते हैं? सुना होगा भट्टी, दारू भट्टी का नाम सुना होगा ना, वही भट्टी। भट्टी मतलब क्या होता है? ब्रेवरी होता है, ठीक है। ब्रेवरी को क्या कहते हैं? भट्टी कहते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई, a person who loves mankind. देखिए दोस्तों एक ऐसा व्यक्ति जो मानव जाति के लिए क्या करता है या मानव जाति से प्यार करता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको कह सकते हैं हम दोस्तों, याद रखना फिलेंथ्रोपोस्ट, फिलेंथ्रोपिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? फिलेंथ्रोपिस्ट कहते हैं। हिंदी में इसको कह सकते हैं लोकोपकारक। क्या कह सकते हैं? लोकोपकारक, जो लोगों का कल्याण करने वाला, लोगों का उपकार करने वाला, लोकोपकारक। अंग्रेजी याद रखना दोस्तों फिलेंथ्रोपिस्ट कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है a building for lodging of soldier. देखिए दोस्तों एक ऐसा स्थान जहां सैनिकों के रहने के लिए जो होता है उसको क्या कहते हैं? बैरक्स कहते हैं। आपने पिक्चरों में भी देखा होगा, बैरक का नाम सुनते होंगे, ठीक है। बैरक छावनी, ठीक है, छावनी जो होता है महू छावनी या महू बैरक्स कहते हैं ना हम लोग। तो याद रखना दोस्तों छावनी होती है जहाँ सैनिक लोग अपने क्या होते हैं, इकट्ठे होते हैं या रहते हैं। चलिए नेक्स्ट है a life history of a person written by somebody else other than the person himself. मैंने कल बताया दोस्तों आपको ऑटो ऑटोबायोग्राफी बताया था, मतलब आत्मकथा बताया था, और आज बता रहा हूँ बायोग्राफी। बायोग्राफी का मतलब होता है दोस्तों जीवनी। हिंदी में क्या होता है? जीवनी। मैंने बताया था आत्मकथा जो स्वयं के द्वारा लिखी जाती है, ठीक है। और अब जीवनी में क्या होता है दोस्तों, एक दूसरा व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के बारे में वर्णन करता है, ठीक है, उसको क्या कहते हैं? बायोग्राफी कहते हैं, ठीक है। A life history of a person written by somebody, मतलब दूसरे व्यक्ति के द्वारा लिखा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, ये हो गए आपके भाई सत्रह क्वेश्चन, ठीक।
देखिए दोस्तों, मैंने आपको पहला वीडियो और दूसरा वीडियो, ये दो वीडियो में जितने भी क्वेश्चन कराए हैं ना, ये MP forest guard 2017 के कंप्लीट हो गए। क्या हो गए? MP forest guard 2017 में दोस्तों one word substitution से जितने भी क्वेश्चन आए थे मैंने आपको सभी सॉल्व करवा दिया। ठीक है, तो अभी दोस्तों ये दूसरा वीडियो है, लेकिन इसी प्रकार से आपको दोस्तों कम से कम मैं पाँच से छः वीडियो दूंगा भाई। कितने वीडियो दूंगा? पाँच से छः वीडियो दूंगा, तब जाके दोस्तों ये टॉपिक कवर तो पूरा हो ही नहीं सकता ना। कितने one word substitution पढ़ोगे आप और कितने मैं पढ़ाऊँगा, लेकिन मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पढ़ा दूंगा, ठीक है, जो एग्जाम में आए हैं प्रीवियस ईयर में, ठीक है। लेकिन आपका कर्तव्य बनता है, आपका फ़र्ज बनता है, कर्तव्य या फ़र्ज तो नहीं कहूँगा कि आपको पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक। सिलेक्शन आपको लेना भाई, सिलेक्शन मुझे नहीं लेना है, ठीक है। मैं जितना पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको प्रीवियस ईयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूँ, ठीक है। इतना शब्दकोश है, एक एक शब्द तो मैं पढ़ा नहीं सकता, लेकिन यदि आप, मैं मेहनत कर रहा हूँ दोस्तों, मैं एक एक क्वेश्चन को टाइपिंग करके आपके लिए लाता हूँ, लेकिन अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ तो आपको भी मेहनत करना पड़ेगा। मैं दोस्तों आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ और आपको आपके लिए स्वयं मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक जरूर करना। Thank you, जय हिंद।